जय हिंद दोस्तों, welcome to Sonu army classes. Friends, आज का जो वीडियो है उसमें मैं नर्सिंग असिस्टेंट के स्टूडेंट्स के लिए आज एक टेस्ट पेपर या फिर मॉडल टेस्ट पेपर मान सकते हैं आप, वो लेकर आए हूँ, जो कि कम्प्लीटली मैं आज इस वीडियो में सॉल्व करवाऊंगी, जिसमें सारे सब्जेक्ट आपके कवर होंगे। और इस मॉडल पेपर का जो पैटर्न है, टेस्ट पेपर का पैटर्न है, वो बिल्कुल आपकी जो एग्जाम अभी होने वाली है उसके अकॉर्डिंग ही है। और इसमें मैंने जो क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं फ्रेंड्स, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। ये जो टेस्ट पेपर है ये आप कंप्लीटली सॉल्व कर, करिएगा बिना किसी स्किप के, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो सोनू आर्मी क्लासेस ऐप को विजिट कीजिए। सोनू आर्मी क्लासेस ऐप में मैंने नर्सिंग असिस्टेंट के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्पेशल टेस्ट सीरीज़ बनाई है और इस टेस्ट सीरीज़ में जो फर्स्ट टेस्ट पेपर है उसमें व्यू पीडीएफ करके आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और इसके अलावा भी मैंने 14 और टेस्ट सीरीज़ आप लोगों के लिए क्रिएट करी है और ये जो टेस्ट सीरीज़ है इसमें बहुत ज़्यादा important questions, most IMP questions include किए हैं। तो इन टेस्ट सीरीज़ को आप ज़रूर एक बार सॉल्व करिएगा एग्जाम से पहले। तो सोनू आर्मी क्लासेस ऐप को विजिट कीजिएगा, डाउनलोड कीजिएगा और वहाँ पर टेस्ट सीरीज़ में जाकर आप इन टेस्ट सीरीज़ को चेकआउट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न हो रहा है कि मैडम ने नर्सिंग असिस्टेंट के स्टूडेंट के लिए क्लासेस स्टार्ट कर दिए तो हम कहाँ से पढ़ाई करेंगे, हम मैम हमें कब क्वेश्चंस करवाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। एक डाउट आपको मैं आज क्लियर कर दूं कि नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल के स्टूडेंट्स का सिलेबस सेम है, क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जाते हैं सब कुछ सेम ही पूछे जाते हैं। सिर्फ टेक्निकल के जो स्टूडेंट्स हैं उनको बायोलॉजी नहीं पढ़ना है, आपको बायोलॉजी नहीं पढ़ना है, आपको बायोलॉजी छोड़ देना है, स्किप कर देना। इवन आप जो ये टेस्ट पेपर मैं आज आप लोगों को करवा रही हूँ ये भी टेक्निकल के स्टूडेंट्स कर सकते हैं, क्यों, और बायोलॉजी को छोड़ के बायोलॉजी को आप स्किप कर दीजिए। बाकी जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और जीके हैं आपका और जो नर्सिंग असिस्टेंट के स्टूडेंट्स हैं सबका बिल्कुल सेम है, तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए। और इस टेस्ट सीरीज़ के साथ साथ मैं आप लोगों के लिए टॉपिक वाइज क्लासेस भी लेकर आती रहती हूँ और आगे भी मैं आप लोगों के लिए टॉपिक वाइज क्लासेस लेकर आती रहूँगी। तो ये जो टॉपिक वाइज क्लासेस है फ्रेंड्स दोनों के लिए होती होगी, क्योंकि सिलेबस केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथ्स और जीके ये सब सिलेबस दोनों का सेम है। बायोलॉजी एक्स्ट्रा ऐड हो गया है। इवन जो नर्सिंग असिस्टेंट के स्टूडेंट्स हैं उन्हें टेक्निकल का सब कुछ पढ़ना है और बायोलॉजी एक्स्ट्रा पढ़ना है। आप लोगों को बायोलॉजी टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स को बायोलॉजी नहीं पढ़ना है। तो अगर मैं टॉपिक वाइज क्लासेस करवाती हूँ तो वो दोनों टाइप के स्टूडेंट जो हैं नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल वाले दोनों अटेंड कर सकते हैं, दोनों के लिए वो बेनिफिशियल रहेगी। और एग्ज़ाम ऐसा नहीं है कि क्वेश्चंस आपके डिफरेंट होंगे उनके डिफरेंट होंगे, सेम टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो ये आज आपका मैं डाउट क्लियर कर देती हूँ। तो चलिए फिर अगर आपका डाउट क्लियर हो गया हो तो हम ये जो टेस्ट पेपर है आज सिंपली कर लेते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि जीके का जो पोर्शन है वो फर्स्ट सेक्शन होता है नर्सिंग असिस्टेंट के एग्जाम में, जहां पर जीके के 10 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नर्सिंग असिस्टेंट वालों का टेक्निकल वालों के जैसा सेम पैटर्न है। यहाँ पर आपको एक घंटा दिया जाएगा और पचास क्वेश्चन होंगे। नेगेटिव मार्किंग भी है आपकी, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, इसका भी आपको ध्यान रखना है Question Paper सॉल्व करते टाइम। तो चलिए हम जीके का क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन है, चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? When is doctors day celebrated? तो फ्रेंड्स ये किस तारीख को मनाया जाता है? एक जुलाई, वन जुलाई को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, the first governor general of India was. तो फ्रेंड्स ये कौन थे? Lord William Bentinck. क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? The largest state in the term of area, मतलब एरिया के फॉर्म में अगर पूछा जाए आपसे तो लार्जेस्ट स्टेट देखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा जो इंडिया है उसमें पूछा है कि जो बिगेस्ट स्टेट है वो कौन सा है। तो फ्रेंड्स वो कौन सा है? राजस्थान ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of AIDS? तो फ्रेंड्स इसका फुल फॉर्म जो बीमारी से रिलेटेड फुल फॉर्म है वो तो आप लोग ऑब्वियसली आप लोगों को याद होना ही चाहिए। तो फ्रेंड्स क्या है इसका जो आंसर है वो एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? In which field Jnanpith award is given? तो फ्रेंड्स किस क्षेत्र में ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जाता है? सारे अवार्ड्स जो हैं किस क्षेत्र में कौन से अवार्ड दिए जाते हैं वो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए। तो ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? लिटरेसी यानी कि साहित्य के क्षेत्र में। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? What is the national sport of USA? तो फ्रेंड्स यूएसए का जो राष्ट्रीय खेल है वो कौन सा है? बेसबॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की रक्षा का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? Who is the supreme commander of the defence of India? तो किसे कहते हैं फ्रेंड्स? राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की बैठक कब हुई थी? When was the first meeting of constituent assembly held? तो फ्रेंड्स संविधान सभा से रिलेटेड क्वेश्चन या फिर हमारे संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन एक एग्जाम में आपको आता ही है, तो संविधान आपको पढ़ के जाना है। यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली है वो कब हेल्ड हुई थी, उसकी मीटिंग कब हुई थी, वो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा? नौ दिसंबर 1946 को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रहा है? फ्रेंड्स अभी जो 2023 है इसमें जी ट्वेंटी जो है देश हैं वो मिलकर इसको चलाते हैं। तो इसका जो सम्मेलन है इस बार पहली बार हमारा जो भारत है, इंडिया है, वो आयोजन इसका कर रहा है। तो कौन सी कंट्री कर रही है फ्रेंड्स?
भारत यानी कि इंडिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? अर्थशास्त्र वाज रिटन बाय। तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? चाणक्य। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि यहाँ पर चाणक्य के तीन नाम हैं, यहाँ पर तीनों में से कोई सा भी नाम एग्जाम में पूछ सकते हैं। इस चाणक्य को विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है, तो विष्णुगुप्त का ऑप्शन आ जाए तो भी आपको यही टिक करना है। और उसके बाद कौटिल्य, कौटिल्य भी किसे कहा जाता है? चाणक्य को। तो कौटिल्य ऑप्शन अगर आता है तो वो भी क्या होगा? चाणक्य ही होंगे। ये तीन नाम हैं चाणक्य के, इन तीनों में से कोई सा नाम भी आपको दिया जा सकता है। चलिए फ्रेंड्स अब हम आते हैं मैथमेटिक्स यानी मैथ्स पे। मैथ्स के क्वेश्चन कम ही पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आपको ट्वेंटी मार्क्स कवर हो जाएंगे। इजी मैथ्स पूछा जाएगा, कोई हाई लेवल का मैथ्स नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जो टॉपिक्स है वो सारे आपको कवर करने होंगे क्योंकि कोई से टॉपिक से भी कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैथ्स का क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं। एक कार ए से बी की दूरी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा बी से ए तक की 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है, तो कार की औसत चाल ज्ञात करो। फ्रेंड्स एवरेज स्पीड जो होती है, एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला है वो होगा टू एक्स वाई डिवाइड में एक्स प्लस वाई। ये एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है, लेकिन ये एवरेज स्पीड का फॉर्मूला, ये एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है, लेकिन ये एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला है ना फ्रेंड्स, ये किस कंडीशन में अप्लाई होगा? जब आपकी जो डिस्टेंस है दो पॉइंट जिसके बीच में औसत दूरी पूछी है ना, उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए। उस कंडीशन में ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। अब जैसे यहाँ पर दिया है दो पॉइंट दिए हैं ए और बी, और उनके बीच की दूरी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और दूसरी बी से वापस, मतलब सेम डिस्टेंस, देखो ए से बी तक आया फिर बी से ए तक आया, तो इन के बीच की जो डिस्टेंस है आने और जाने की या फिर दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस है वो सेम है, तब जाके ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हम वैल्यू डायरेक्ट पुटअप कर देते हैं। यहाँ पर एक्स क्या है, पहली चाल है जो कि 30 किलोमीटर दे के रखी है पर और दूसरी स्पीड आपको दे के रखी है 20 किलोमीटर पर और, और यहाँ पर उन दोनों का आपको सम करना है। तो यहाँ पर सम कर दिया, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये हो जाएगा टू इंटू थर्टी, मैं इसको भी सिंप्लीफाई नहीं करती हूँ, ट्वेंटी था यहाँ पर, ये हो जाएगा पचास, ठीक है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव सिक्स थर्टी, छः दूनी बारह और बारह दूना चौबीस, ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर और इसका आंसर होगा। बहुत इजी क्वेश्चन आएंगे फ्रेंड्स, डर डरना नहीं है, लेकिन मैथ्स आपको पढ़ के जाना है। पांच क्वेश्चन आएंगे लेकिन ईजी आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यदि माँ अपनी बेटी की आयु से तीन गुना बड़ी है तो दस वर्ष बाद वह अपनी बेटी से दो गुना बड़ी आयु की हो जाएगी। तो बेटी की जो आयु है, वर्तमान आयु, करेंट एज है, वो आपसे पूछी है। तो हम क्वेश्चन में जो दिया उसके अकॉर्डिंग इक्वेशन बनाना आना चाहिए आपको। If the mother is three time older than her daughter, mother के लिए हम एम मान लेते हैं, three time older than her daughter, daughter को डी से हम डिनोट कर लेते हैं। आफ्टर टेन ईयर, तो जब भी यहाँ पर टाइम बाद का बोला है, इसलिए हम दोनों की जो एज है उसमें क्या करेंगे, डॉटर और मदर की एज में दस जोड़ देंगे क्योंकि दस साल बाद की बात यहाँ पर करी है। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है, क्या कहा है कि दस साल के बाद she will be two times as old as her daughter, मतलब जो मदर है उसकी जो डॉटर के दस साल के बाद जो एज होगी उसकी टू टाइम हो जाएगी। नाउ अब पूछिए डॉटर की जो एज है अभी करंट एज है वो पूछिए। तो इसके लिए दो इक्वेशन हम सिंप्लीफाई कर लेंगे, यहाँ से डॉटर की एज निकाल लेंगे। अब डॉटर की एज निकालना है ना फ्रेंड्स, तो हम डॉटर की वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर देंगे। तो एम की जगह पे थ्री डी पुट कर देंगे, डॉटर की एज का थ्री टाइम टेन, टू का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, two D plus two ten ज़ा ट्वेंटी, ये यहाँ से आके माइनस हो जाएगा तो डी मिलेगा हमें, और टेन माइनस ट्वेंटी माइनस टेन करेंगे तो यहाँ पर टेन मिलेगा। तो डॉटर की जो करंट एज फ्रेंड्स वो आई कितनी आई, दस वर्ष, यानी कि टेन ईयर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समकोण त्रिभुज के समकोण बनाने वाली भुजाएं आठ तथा दस मीटर है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा। The sides right angle triangle का जब एरिया पूछा हो, area of right angled triangle, तो इसका जो एरिया का फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स वो होता है वन बाई टू बेस यानी कि आधार इंटू हाइट यानी कि ऊंचाई, ये होता है। तो यहाँ पर आपको क्या क्या दे के रखा है, एरिया आ जाएगा वन बाई टू बेस यानी कि आधार कितना दे के रखा है, बेस दो भुजाएं तो दो भुजा में से एक आप बे, बेस मान लीजिए और दूसरा हाइट मान लीजिए, टू फोर ज़ा एट और फोर टेन ज़ा फोर्टी, तो ये आ जाएगा एरिया कितना, फोर्टी मीटर स्क्वायर। आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, मैथ्स में बेसिक फॉर्मूला याद हो गए तो काम चल जाएगा आप लोगों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन दिया है, इन सभी को ऐड करना और फाइनल जो आंसर आएगा वो आपको यहाँ पर बताना है। ऐड करने का सिंपल तरीका है कि लास्ट लास्ट वाले डिजिट आप ऐड कर लीजिए, nine plus eight plus five plus two कितना होगा, आठ और दो दस और nineteen ninety twenty twenty one twenty two twenty three twenty four, twenty four का हम यहाँ पर फोर लिख लेते, कैरी यहाँ चला जाएगा। उसके बाद दूसरा नंबर आपको ऐड करना है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर ज़ीरो है, यहाँ पर भी टू है और यहाँ पर नाइन है। इसको जब आप ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह मिलेगा, पंद्रह का यहाँ पर पाँच मिलेगा और कैरी एक यहाँ लिख लेते हैं। अब तीसरा नंबर ऐड करना है, यहाँ पर तीसरा नंबर है नहीं, यहाँ पर तीसरा है फोर, यहाँ पर थर्ड नंबर है कितना फोर है, यहाँ पर भी फोर है और यहाँ पर है एट, तो ये हो जाएगा आठ चार बारह और तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह का यहाँ पर सात आ जाएगा और कैरी यहाँ आ जाएगी। अब next number fourth number add करना है, इसमें एट है, इसमें फोर्थ नंबर कौन सा है, फोर है, तो ये हो जाएगा आठ चार बारह और एक तेरह, यहाँ पर थ्री है, ये एट नहीं है थ्री है, चार तीन सात और एक हो जाएगा यहाँ पर आठ, और यहाँ पर कोई कैरी नहीं है और यहाँ पर एक लास्ट नंबर ही बचा है एट, तो ये हो जाएगा एट। अब ये नंबर कितना मिला आपको, यहाँ से आप काउंट करते जाइए, ये four five seven eight eight, ये मैंने लॉन्ग मेथड बता दी, आप आपको जो मेथड सुटेबल लगती है ऐड करने की आप उससे ऐड इसको कर सकते हो। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या हुआ, double eight seven five four. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि एलसीएम, एलसीएम दे के रखा है ये और एचसीएफ आपको ये दे के रखा है। एक संख्या दे के रखी है और दूसरी संख्या आपसे पूछी है। तो ये फॉर्मूला आप रट लीजिए फ्रेंड्स कि HCF multiply by LCM is equal to multiplication of two number, दो नंबरों के गुणनफल के बराबर एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल होता है। यहाँ पर एचसीएफ की वैल्यू दे के रखी है कितनी, चलिए मैं दोनों की लिख देती हूँ, one seventy seven, one seven double two forty one है। एक वैल्यू आपको टू एटी सेवन दे के रखी है और दूसरी वैल्यू आपसे यहाँ पर पूछी है, मतलब इसी ये पूछी है। फाइंड द फर्स्ट नंबर, ये नंबर फर्स्ट मान लिया हमने, ये पूछा है तो इसको इसके डिवाइड में लेके चले जाते हैं, इंटू फोर्टी वन डिवाइड में two eighty seven is equal to जो सेकंड नंबर है वो आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको डिवाइड कर देते हैं, सेव सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा fourteen, fifteen sixteen seventeen, seven four ज़ा twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, seven six ज़ा forty two, four two four six इसका आंसर आएगा और ये फोर्टी वन से फोर्टी वन यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए टू फोर्टी सिक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फिजिक्स का फ्रेंड्स। फिजिक्स के भी आपको सिर्फ पांच क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, लेकिन कवर तो सारे टॉपिक करना ही है, सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, किसी भी टॉपिक में से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए पढ़ना सब कुछ है। ट्वेंटी मार्क्स का होगा फिजिक्स आपका। और यहाँ पर क्वेश्चन हम देख लेते हैं। फ्यूज में होने वाले तार की विशेषता, the characteristics of the wire use in fuse is, उसकी कैरेक्टरिस्टिक पूछिए। फ्यूज तार की जो कैरेक्टरिस्टिक है, फ्यूज तार क्या होता है, कहाँ यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं, सब कुछ पता होना चाहिए। अब यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक पूछी है तो क्या होनी चाहिए, low resistivity, high melting point, low melting point, low resistivity, high resistivity. तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसका राइट आंसर सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, निम्न प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक, ये इसका राइट आंसर होगा, लो रेजिस्टिविटी और लो मेल्टिंग पॉइंट। ध्यान रखिएगा यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर प्रतिरोधकता, प्रतिरोधक शक्ति that means प्रतिरोधकता, रेजिस्टिविटी पूछिए। ऑप्शन में ये भी आ सकता है, रेजिस्टेंस भी दे सकते हैं आपको। रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध और प्रतिरोधकता यानी कि रेजिस्टिविटी, दोनों में डिफरेंस होता है। रेजिस्टिविटी क्या होती है, प्रतिरोध की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो ऑप्शन में अगर आपको रेजिस्टेंस दिया है तो रेजिस्टेंस इसका क्या होना चाहिए, हाई।
और मेल्टिंग पॉइंट तो लो ही होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आपको ऑप्शन में रेजिस्टेंस दिया है और मेल्टिंग पॉइंट दिया है तो आपको हाई रेजिस्टेंस और लो मेल्टिंग पॉइंट करना है। लेकिन यहाँ पर रेजिस्टिविटी दे के रखी है, प्रतिरोधकता, प्रतिरोधक शक्ति दे के रखी है, तो वो निम्न होनी चाहिए, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पसीने का मुख्य उपयोग क्या है? The main use of the sweat is, क्यों आता है पसीना, किस लिए? शरीर का ताप नियंत्रित रखने में, शरीर में जल की मात्रा नियंत्रित करने के लिए, या फिर जो टॉक्सिन्स है उसको बाहर निकालने के लिए, या फिर त्वचा के छिद्र से गंदगी को दूर रखने में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जो शरीर का ताप है, to control the temperature of the body, ये इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन ध्वनि के वेग पर प्रभाव नहीं डालता है? Which of the following does not affect the velocity of sound? तो velocity of sound, heat, density, heat and temperature, density और ह्यूमिडिटी सभी पर डिपेंड करती है, और इनकी जो इसकी जो डिपेंडेंट है इन सभी के ऊपर वो आपको पता होनी चाहिए, वो आपकी कॉपी में आप नोट कर लीजिएगा थ्योरी पढ़ते टाइम। इसका राइट आंसर भी मैं बता देती हूँ कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, दाब यानी कि प्रेशर। प्रेशर का जो साउंड है उसके ऊपर कुछ भी इफेक्ट नहीं होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रबर की अपेक्षा स्टील अधिक प्रत्यास्थ है क्योंकि steel is more elastic than rubber. क्यों होता है फ्रेंड्स, क्या कारण होता है? तो इसका राइट आंसर होगा अधिक विपरीत बल की आवश्यकता, more deforming force is required. जो स्टील होता है उसको डिफॉर्मिंग करने के लिए ज़्यादा फोर्स की आवश्यकता होती है, इसलिए वो मोर इलास्टिक है रबर से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? फ्रेंड्स न्यूटन के जो सिद्धांत है वो तो उसके ऊपर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो है वो सभी आपको पता होनी चाहिए, कहाँ कहाँ इसका यूज़ किया जाता है, इसके ऊपर पक्का एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो यहाँ पर पूछा है रॉकेट जो होता है वो कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, न्यूटन का तृतीय नियम, न्यूटन्स थर्ड लॉ। आप सभी को पता होगा न्यूटन्स थर्ड लॉ क्या कहता है कि प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है, एक्शन रिएक्शन वाली जो कंडीशन होती है वो होती है न्यूटन्स थर्ड लॉ। अब रॉकेट जब ऊपर जाता है फ्रेंड्स तो वो नीचे की तरफ एक फोर्स अप्लाई करता है और जो अर्थ होती है वो भी उसके ऊपर अपोजिट फोर्स अप्लाई करती है, तब जाकर रॉकेट ऊपर जाता है। इसलिए ये किस किस लॉ पर वर्क करता है, न्यूटन के तीसरा नियम। और एक क्वेश्चन इसके ऊपर ये भी आता है फ्रेंड्स, न्यूटन के नियम की अगर पूछी जाए, यहाँ पर न्यूटन के नियम दिए हो तो थर्ड नियम के लॉ है उसके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर मोमेंटम कंजर्वेशन, संवेग संरक्षण का जो नियम होता है, अगर वो ऑप्शन में होता है तो वो भी इसका राइट आंसर होगा। ये दोनों ही इसका राइट आंसर हो गए। तो ये कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पर भी काम करता है यानी कि संवेग संरक्षण जिसे कहा जाता है, ठीक है। संवेग संरक्षण का अगर ऑप्शन हो तो वो भी इसका राइट आंसर होगा। ये दोनों के ऊपर काम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट सेक्शन है फ्रेंड्स बायोलॉजी का सेक्शन है। यहाँ पर बायोलॉजी के पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ऑब्वियसली आपके, आपका बायोलॉजी का वेटेज बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर सिक्सटी मार्क्स रहेंगे आपके। बायोलॉजी के क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं। मानव शरीर का सबसे कठोर भाग, the hardest part of the human body is, कौन सी होती है? हड्डियाँ, मसल्स, टूथ इनेमल या फिर नन ऑफ दिस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? दांत का जो एनेमल होता है वो मानव शरीर का सबसे कठोर हार्डेस्ट पार्ट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ट्वेंटी टू, जंतु विज्ञान तथा जीव विज्ञान यानी कि जूलॉजी और बायोलॉजी, इसका जो फादर है किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स किसे कहा जाता है? वो अरस्तु यानी कि एरिस्टोटल को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों में वृद्धि किस क्रिया का परिणाम है? The growth in living beings is the result of which process. तो फ्रेंड्स जीवों में जो वृद्धि होती है वो कौन सी क्रिया के द्वारा होती है? उपापचय प्रक्रिया, जिसे कहा जाता है मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म के में क्या होता है कि जो जीव होते हैं वो भोजन करते हैं, भोजन से जो होता है, जो उनका खाना है, फूड है, वो किस में चेंज हो जाता है? एनर्जी में चेंज हो जाता है और एनर्जी उनकी बॉडी के द्वारा यूज़ कर ली जाती है। इस तरह से जो प्रोसेस होती है इनको मेटाबॉलिज्म कहा जाता है, जो कि जीवों की वृद्धि में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? Which disease is cause by protein deficiency. तो फ्रेंड्स प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? क्वाशियोरकर। नेक्स्ट है, बीसीजी वैक्सीन का उपयोग किस रोग के बचाव में किया जाता है? जो बीसीजी वैक्सीन है बहुत इंपॉर्टेंट जो वैक्सीन है हमारे इंडिया में बच्चों को लगाया जाता है, और ये किसके रोकथाम के लिए लगाया जाता है फ्रेंड्स? तपेदिक यानी कि ट्यूबरक्लोसिस या फिर टीबी भी आप इसे कह सकते हो। कौन सा पक्षी अपना घोंसला कभी नहीं बनाता है? Which bird never build its nest. तो कौन सा पक्षी नहीं बनाता है फ्रेंड्स? कोयल बर्ड नहीं बनाता है। वो हमेशा अपने जो अंडे है वो दूसरे पक्षियों के घोंसले में रख देता है, वही उनका पालन पोषण करते हैं, ये कभी घोंसला नहीं बनाता। मानव आहार नाल में भागों का सही क्रम है। The correct sequence of parts in human जो डाइजेस्टिव सिस्टम है या फिर जो एलिमेंट्री कैनाल है उसका जो सही प्रोसेस है सीक्वेंस का वो कौन सा है फ्रेंड्स? तो सबसे पहले आप सभी को पता होगा मुख तो होता ही होता है, उसके बाद आती है ग्रसिका यानी कि एसाफोगस, मुख और ग्रसिका। उसके बाद आता है क्या? अमाशय यानी कि स्टमक, उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन और उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़ी आंत। ये इसका सही क्रम है। मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? What is master gland किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? सभी को पता होगा, बहुत कॉमन क्वेश्चन है। पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि, इसे पीयूष ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। ये होती है मास्टर ग्रंथि।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्णतः जलमग्न पौधा कौन सा है? फुल्ली सबमर्ज्ड प्लांट कौन सा होता है फ्रेंड्स? वो हाइड्रिला। परितंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा होता है? What is the main source of energy in ecosystem? तो फ्रेंड्स इकोसिस्टम में सबसे जो इम्पोर्टेंट सोर्स है एनर्जी का वो होता है कौन सा? सूर्य, यानी कि सोलर एनर्जी। निम्नलिखित में से किस अंग में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होता है? In which of the following organ carbohydrates is stored as a glycogen? तो ग्लाइकोजन के फॉर्म में किसमें स्टोर होता है फ्रेंड्स? वो यकृत, यानी कि हमारे लीवर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मानव रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? The red colour of human blood is due to, सभी को पता होगा, हीमोग्लोबिन के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फल का निर्माण फूल के किस भाग से होता है? The fruit is form from which part of the flower? Anther, ovary, stigma या फिर सेपल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ओवरी, यानी कि अंडाशय के द्वारा। निम्नलिखित में से किसे ऊर्जा के भंडार गृह के रूप में जाना जाता है? Which of the following is known as the store of house या एनर्जी ऑफ हाउस किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया को एनर्जी हाउस क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये क्या करता है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है for the extracting energy from the food. जो खाना है हमारे शरीर में खाना पच जाता है, उससे जो ऊर्जा है उसको ये क्या करता है, अवशोषण कर लेता है और स्टोर कर लेता है और जहाँ पर ज़रूरत होती है वहाँ ट्रांसफ़र करता है। इसलिए ये क्या होता है, एनर्जी का पावर हाउस। नेक्स्ट है, उनमें से कौन सा पुनर्नवीनीकरण किया जा सकता है? Which of the following can be recycled? लकड़ी, लकड़ी एक बार जलने के बाद वापस नहीं मिलती। प्लास्टिक को आप रिसाइकल नहीं कर सकते हैं। ऑर्गेनिक पदार्थ जो होते हैं, कार्बनिक पदार्थ, वो भी क्या होते हैं, रिसाइकल नहीं हो सकते हैं। एल्यूमिनियम को आप रिसाइकल कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, हम सेक्शन ई लास्ट सेक्शन देख लेते हैं केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी साठ मार्क्स की होती है, सिक्सटी मार्क्स की होती है, इस पर भी ज़रा ध्यान दे लेना। क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर, तत्व का अत्यंत सूक्ष्मतम कण कौन सा होता है? The smallest particle of an element is. तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ये बहुत कंफ्यूजिंग है। यहाँ पर तत्व का अत्यंत सूक्ष्मतम कण, स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एलिमेंट पूछा है, तो वो कौन सा होता है? एटम, यानी कि परमाणु। लेकिन यहाँ पर अगर कंपाउंड का अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यौगिक का सबसे सूक्ष्मतम कण कौन सा होता है, तो फ्रेंड्स वो होगा क्या? अणु, यानी कि मॉलिक्यूल। दो तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज बहुत देर से हुई, क्यों हुई? The discovery of neutron become very late because, क्योंकि जो न्यूट्रॉन है उस पर कोई आवेश, कोई चार्ज नहीं होता है। There is no charge on neutron. Charge नहीं होने की वजह से ये क्या है, किसी से अट्रैक्ट नहीं हुआ, रिपल्शन नहीं हुआ इसका, इसलिए इसकी जो डिस्कवरी है वो लेट होती रही। इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? न्यूट्रॉन आवेश रहित होते हैं, चार्जलेस पार्टिकल्स।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अम्ल है, एसिड क्या है? टेस्ट में खट्टा होता है, हाँ, H प्लस आयन देता है। जब इसे पानी में या फिर किसी लिक्विड में घोला जाता है तो ये H प्लस आयन आपको देता है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण भी करता है, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन। ये कंडीशन होती है एसिड की फ्रेंड्स। ये सारी कंडीशन आपको याद रखना है, नोट कर लीजिए कॉपी में। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, all of the above condition are true for the acid. Next question है, सबसे प्रबलतम अम्ल, द स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड इज. सबसे इन सभी में, सबसे नहीं पूछ रही हूँ, पूरे दुनिया में, विश्व में ऐसा नहीं है क्वेश्चन, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चलना है। और जो ऑप्शन है इनमें सभी में से जो सबसे प्रबलतम स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स कौन सा होता है? Hydrochloric acid. वैसे तो ये जो दोनों एसिड है दोनों स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड हैं, लेकिन इससे ज़्यादा भी स्ट्रॉन्ग कौन सा है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये स्ट्रॉन्ग एसिड की कंडीशन होती है कि जब इसको पानी में घोला जाता है तो पूरी तरह से आयनाइज्ड यानी कि पूरी तरह से आयनित हो जाता है, प्लस और माइनस में पूरी तरह से टूट जाता है, वो होते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। एक ही प्रकार के परमाणु किसमें पाए जाते हैं? Same type of atom are found in compound, mixture, element या फ्रेंड्स कोई नहीं। तो फ्रेंड्स कंपाउंड में एक तरह के, जैसे कंपाउंड का एग्जांपल आपको मैं बताती हूँ, एच टू, ये क्या है? कंपाउंड है। इसमें क्या एक ही तरह के परमाणु है? नहीं, इसमें हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी नहीं है, तो ये तो ऑप्शन गलत है। मिक्सचर, मिक्सचर में तो रेशो ही फिक्स नहीं होता है। और जैसे कि हवा की बात कर लें, हम वायु में बहुत सारी चीज़ें मिक्स होती हैं, तो इसमें कोई एक ही प्रकार के परमाणु नहीं होते हैं, ऑक्सीजन होती है, नाइट्रोजन होती है, वगैरह वगैरह। अब हम तत्व की बात करते हैं, तो एलिमेंट अगर हम बात करते हैं जैसे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ये सभी क्या है? तत्व है। तो इनमें एक ही प्रकार के परमाणु, सेम टाइप के एटम होते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? एलिमेंट यानी कि तत्व। ऑक्सीकरण रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें क्या होता है? Oxidation is a chemical reaction in which, तो ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन यानी कि ऑक्सीकरण की जो कंडीशन है वो भी आपको याद होनी चाहिए। तो वो क्या होती है? ऑक्सीजन का एडिशन, करेक्ट है। हाइड्रोजन का त्याग, इसमें से हाइड्रोजन क्या हो जाती है? निकल जाती है। इलेक्ट्रॉनों का त्याग, इलेक्ट्रॉन भी इसमें क्या हो जाते हैं? लॉस हो जाते हैं। तो ये जो सारी कंडीशन है ये क्या है? ट्रू है ऑक्सीकरण के लिए, ऑक्सीडेशन के लिए, याद होना चाहिए आपको। नेक्स्ट है मिश्र धातु। मिश्र धातु के ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में अभी टेक्निकल वालों को तो पूछा था, आपको भी आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो ब्रोंज है वो किसका अलॉय है? तो फ्रेंड्स ये किसका अलॉय है? तांबा और टीन का। तो इसका राइट आंसर होगा option B, copper and tin. Next है बॉक्साइट किसका है? अयस्क। अयस्क से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। बॉक्साइट का तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आईएमपी है। Bauxite is the ore of, तो फ्रेंड्स किसका है ये? एल्यूमिनियम का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चाकू से काटी जा सकने वाली धातु है, the metal that can be cut with the knife. तो फ्रेंड्स कौन सी धातु चाकू से काटी जा सकती है? सोडियम, यानी कि Na जिसका फॉर्मूला होता है। ये बहुत मुलायम होती है, नाजुक होती है, इसलिए इसको आसानी से आप चाकू से काट सकते हो।
नेक्स्ट है, किस तत्व को आवारा तत्व कहा जाता है? Which element is called the stray element. तो स्ट्रे एलिमेंट यानी कि आवारा तत्व किसे कहा गया है फ्रेंड्स? हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन को क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें ये आसानी से रिएक्शन कर लेता है हर किसी एलिमेंट से और कंपाउंड बना लेता है, इसलिए इसको आवारा तत्व कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अधिकतम संख्या में यौगिक बनाता है? Which one of the following element forms the maximum number of compounds. तो फ्रेंड्स कौन बनाता है? कार्बन सबसे ज़्यादा कंपाउंड बनाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? Which of the following is an example of chemical change. तो फ्रेंड्स रासायनिक परिवर्तन के बारे में मैं आपको बता दूं, ऐसा परिवर्तन जिसमें जो उसका संगठन यानी कि उसकी जो बनावट होती है वो चेंज हो जाती है, और ये क्या होती है, रिवर्स नहीं होती। मतलब एक बार अगर ये इक्वेशन हो जाती है इसको दोबारा आप उसी कंडीशन में नहीं ला सकते। ये क्या होती है, इरिवर्सिबल रिएक्शन होती है, रिवर्स नहीं कर सकते आप उसको। तो हम यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। नरम लोहे का चुंबकीकरण, मैग्नेटाइजेशन ऑफ सॉफ्ट आयरन, क्या ये केमिकल प्रोसेस है? नहीं, ये एक फिजिकल प्रोसेस है, क्योंकि लोहे को चुंबकित किया जा सकता है और डीमैग्नेटाइजेशन भी इसका हो जाता है, फिर से वो चुंबक भी बन जाता है और फिर से लोहा भी बन जाता है, इसलिए ये केमिकल परिवर्तन चेंज नहीं है। कागज़ का जलना, कागज़ अगर एक बार जल गया तो जले हुए कागज़ को आप फिर से ओरिजिनल कागज़ में कन्वर्ट नहीं कर सकते, इसलिए ये प्रोसेस क्या है, एक केमिकल चेंज है। चीनी का पानी में घुलना, चीनी को पानी में घोल दीजिए और जो घुला हुआ पानी है उसको फिर आप गर्म करोगे तो फिर से आपको चीनी मिल सकती है, तो ये भी ये फिजिकल चेंज है। पानी में आइस क्यूब को तैयार करना, preparation of ice cube from water, पानी से आइस क्यूब बनाना और आइस क्यूब से फिर पानी बन जाता है, तो ये भी फिजिकल है। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ, कागज़ का जलना एक क्या है, केमिकल चेंज है। नेक्स्ट है, भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? Most abundant element in the earth crust, सबसे ज़्यादा मात्रा में, ध्यान रखना इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है फ्रेंड्स। यहाँ पर भूपर्पटी पे आपसे पूछा है, वायुमंडल में या फिर यूनिवर्स में नहीं पूछा, उसका आंसर डिफरेंट हो जाएगा। भूपर्पटी पर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व फ्रेंड्स कौन सा है? ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुयान के टायरों में भरने में निम्नलिखित गैस का प्रयोग किया जाता है। Which of the following gas is use to fill tyres of aircraft. तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स होगा, वैसे तो नाइट्रोजन भी होती है लेकिन नाइट्रोजन की जगह पे हीलियम का ज़्यादा यूज़ किया जाता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? By whom was the law of conservation of mass propounded या फिर इन्वेंटेड। तो किसके द्वारा प्रपोज्ड किया गया था फ्रेंड? ये एंटोनी लेवोज़ियर, इन्होंने द्रव्यमान संरक्षण के नियम को प्रतिपादित किया था। तो फ्रेंड्स ये थे 50 क्वेश्चंस नर्सिंग असिस्टेंट का जो टेस्ट पेपर था उसके और नर्सिंग असिस्टेंट्स के स्टूडेंट्स के साथ साथ आप टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स अगर हो तो भी आप ये टेस्ट पेपर सॉल्व कर सकते हैं बायोलॉजी स्किप करके, क्योंकि आप लोगों का सिलेबस सेम है, आपको डाउट में नहीं रहना है कि हम डिफरेंट है, हम कोई डिफरेंट नहीं है, दोनों आपका सेम है, सिर्फ बायोलॉजी उनका एक्स्ट्रा ऐड हो गया है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर लिखिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स लोग जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, नर्सिंग असिस्टेंट हो या टेक्निकल वाले हों, उनको ये जो हमारा चैनल है इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी जो हमारी क्लासेस है उनका बेनिफिट मिल सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।